Hello everyone, welcome to Priyanka Net Classes. So basically आज के इस वीडियो में हम लोग paper-1 की indianlogic की यूनिट को कंटिन्यू करने वाले हैं। indianlogic का ये lecture-6 है। सो अगर आप में से किसी ने फर्स्ट 5 लेक्चर्स को मिस किया है तो मैं indianlogic की जो प्लेलिस्ट है उसका, अ, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी, आप वहां से जाके ज़रूर चेकआउट कीजिए। मैं स्टार्ट से बोलती आ रही हूँ, मेरे कोई भी लेक्चर्स को अगर आप सीरीज़ वाइज फॉलो करेंगे, लेक्चर वाइज फॉलो करेंगे तो आपको वो टॉपिक या वो सब्जेक्ट काफ़ी ईजी लगने लगेगा, काफ़ी अच्छा लगने लगेगा। कमिंग टू आज का हमारा सिक्स्थ लेक्चर, जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं क्लासिफिकेशन ऑफ अनुमान। फोर्थ लेक्चर में मैंने आपको समझाया था अनुमान होता क्या है। आज हम देखेंगे उसके अलग-अलग क्लासिफिकेशन क्या है। लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस टॉपिक से बहुत बार प्री-, प्री-, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में आपसे पूछा गया है। सो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो लेक्चर को एंड तक ज़रूर देखिएगा। But before going on that मैं बता दूं, मेरा नाम priyankanathani है। मैंने अपना NET and JRF qualify किया हुआ है commerce सब्जेक्ट से अपने पहले ही अटेम्प्ट में 99.55 PERCENTILE के साथ। साथ ही साथ मैंने अपना NET in management भी क्वालिफाई किया हुआ है अपने पहले ही अटेम्प्ट में। साथ ही साथ मैंने अपना महाराष्ट्र SET को भी क्वालिफाई किया हुआ है commerce सब्जेक्ट से अपने पहले ही अटेम्प्ट में। So this was my brief background. चलिए स्टार्ट करते हैं। बट बिफोर गोइंग ऑन मैं आपको बता दूं, आप में से कई सारे स्टूडेंट जो मुझसे टेलीग्राम पे पूछते रहते हैं कि मैंने कौन-कौन सी यूनिट्स paper-1 एंड paper-2 की कवर की हुई हैं अपने यूट्यूब चैनल पे, तो आप सारी paper-1 की यूनिट्स देख सकते हैं। Teaching aptitude, logicalreasoning, people development and environment, indianlogic, ये सारी की सारी यूनिट्स मैंने कवर की हुई हैं मेरे यूट्यूब चैनल पे। इन सभी की प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूँगी, आप वहाँ से जाके ज़रूर चेकआउट कर सकते हैं। एंड जो स्टूडेंट्स paper-2 commerce and management के हैं उनके लिए मैं बता दूं, business economics, accounting, income tax, इसके लेक्चर्स भी अवेलेबल हैं। इन सभी की भी प्लेलिस्ट का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, सो वहाँ से जाके ज़रूर चेकआउट कर सकते हैं। कमिंग टू आज का हमारा लेक्चर जो है क्लासिफिकेशन ऑफ अनुमान। अब एक चीज़ मैं आपको पहले बता दूं, अनुमान की अलग-अलग क्लासिफिकेशंस दी हुई हैं। टोटल 3 टाइप की क्लासिफिकेशन अनुमान की दी हुई हैं। आज हम क्या, क्या करेंगे, आज के सिक्स्थ लेक्चर में हम लोग उसमें से एक टाइप की क्लासिफिकेशन देखेंगे, फिर सेवेंथ में दूसरे टाइप की एंड एट्थ में तीसरे टाइप की। यानी मैं एक ही साथ तीनों टाइप की क्लासिफिकेशन आपको नहीं करा रही हूँ। क्यों? क्योंकि नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे तीनों में। एक एक करके पढ़िए तीनों को एंड फिर एंड में आप कंबाइन करके देख लेना, तो आपको अच्छे से तीनों के तीनों समझ भी आ जाएंगे एंड तीनों में डिफरेंस भी क्लियर हो जाएगा। ठीक है, आज जो हम क्लासिफिकेशन देखने हैं अनुमान का, वो किसके बेसिस पे होने वाला है? वो होने वाला है on the basis of nature of व्यापत्ति। व्यापत्ति के नेचर के हिसाब से क्या किया गया है, अनुमान को क्लासीफाई किया गया है। और व्यापत्ति के नेचर के हिसाब से अनुमान को कितने टाइप्स में क्लासीफाई किया हुआ है?
अनुमान को तीन टाइप्स में क्लासीफाई किया हुआ है। कौन से हैं वो तीन टाइप्स? सबसे पहला पहला टाइप है आपका पूर्वावत अनुमान, दूसरा है shesvavatanumana और तीसरा है सामर्थ्योदृष्टा अनुमान। ठीक है, एक एक करके देखते हैं ये तीनों टाइप के अनुमान क्या है, उनका मीनिंग क्या है और उनके एग्जाम्पल्स भी देखेंगे सो that आपको और अच्छे से क्लियर हो। कमिंग टू सबसे पहला टाइप व्यापत्ति के बेसिस पे जो है पूर्वावत अनुमान। पूर्वावत अनुमान क्या होता है? जब आपको कोई चीज़ पहले से ही पता चल जाती है, पहले से ही कैसे पता चल जाती है? जब भी आप किसी भी चीज़ को समझ लेते हो फ्रॉम कॉज टू इफ़ेक्ट, किसी चीज़ के कॉज के बेसिस पे आप उसका इफ़ेक्ट जब पता कर लेते हो तो उसे हम बोलते हैं पूर्वावत अनुमान। जैसे आप क्या देखते हो, सुबह को सपोज आप उठे, आपने देखा कि बादल तो काले काले हो गए हैं, तो आप तभी ही, क्योंकि काले बादल देख लेते हो आप, तभी ही पूर्वावत अनुमान लगा लेते हो कि ठीक है अगर बादल काले हैं तो पक्का बारिश होने ही वाली है, करेक्ट। यानी आप कॉज से इफेक्ट पे चले गए। यहाँ पे भी मैंने और भी एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं कि जैसे आपने बीज देखा, सीड देखा, तो आप समझ जाओगे कि आगे फ्रूट उगने वाला है, क्योंकि बीज होगा तभी ही तो फ्रूट आएगा। वैसे ही जब आप क्या देखते हो, आप क्लाउड्स देखते हो, तब आप समझ जाते हो कि पक्का अभी क्या होंगे, यहाँ पे फूल खिलेंगे। क्यों? क्योंकि फूल खिलने के लिए पानी की ज़रूरत होती है और पानी कहाँ से आएगा पौधों को? वो जब बारिश होगी क्लाउड से तो ऑटोमेटिकली उनको पानी मिल जाएगा। तो पूर्वावत अनुमान बोलता ही क्या है, जब आप किसी भी चीज़ के कॉज से इफ़ेक्ट पे जाते हो, किसी चीज़ का आपको कॉज पता है उससे आप इफ़ेक्ट की तरफ जब जाते हो उसे हम बोलते हैं पूर्वावत अनुमान। ठीक है, इसको हम लोग प्रीवियस एक्सपीरियंस के बेसिस पे भी inference बोल सकते हैं। कैसे, सोच के देखिए, कोई बच्चा बहुत मस्ती करता है क्लास में तो आप पूर्वावत अनुमान लगा लेते हो कि इसका तो लाइफ में कुछ हो ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि ये तो भाई पढ़ाई के टाइम पे पढ़ाई नहीं कर रहा, वो तो मस्ती में ही फोकस कर रहा है। तो आप क्या करो, आप बेस्ड ऑन your experience भी आप कई बार क्या करते हो, कॉज से इफेक्ट की तरफ चले जाते हो। इसे ही हम क्या कहते हैं, पूर्वावत अनुमान कहते हैं। I hope सबको एग्जाम्पल्स के थ्रू ये लॉजिक क्लियर है, अच्छे से समझा कि पूर्वावत अनुमान है क्या। पूर्वावत अनुमान क्या है, कॉज से इफेक्ट की तरफ जब हम जाते हैं। ठीक है, चलिए हमारे सेकेंड टाइप ऑफ अनुमान की तरफ चलते हैं जो है shesvavatanumana. shesvavatanumana क्या बोलता है, जब आप इफेक्ट से कॉज की तरफ जाते हो, यानी पहले इफेक्ट देखोगे और उससे आप कॉज पता करते हो। जैसे कि से फॉर एग्जांपल आप देखते हो कि कोई लेडी प्रेग्नेंट है तो आप ऑटोमेटिकली अज्यूम कर लेते हो कि ठीक है पक्का उसके जो लेडी है और उसका जो हस्बैंड होगा उसके बीच में इंटरकोर्स हुआ होगा, फिजिकल यूनियन हुआ होगा, तभी ही तो वो लेडी क्या हुई है, प्रेग्नेंट हुई है। यानी यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, यहाँ पे आप इफेक्ट से कॉज पता कर रहे हो, ठीक है। या जैसे इसका दूसरा एग्जाम्पल मैंने दिया हुआ है कि आप क्या देख रहे हो, फ्रूट देख रहे हो, तो फ्रूट अगर आप देख रहे हो तो आप ये तो फ्रूट तो इफेक्ट है, लेकिन कॉज क्या होगा, फ्रूट आया कहाँ से होगा, जब वहाँ पे किसी ने बीज बोया होगा, करेक्ट, बीज से ही तो फ्रूट बनेगा। तो इसलिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, शेषवावत अनुमान कैसा है, ये ऐसा टाइप का अनुमान है जिसमें हम पहले इफेक्ट देखते हैं और बाद में कॉज पता करते हैं। जैसे सपोज़ आप सुबह को उठे और आपने उठने से देखा कि रास्ता तो बहुत गीला गीला लगा पड़ा है, पानी पानी है पूरा रास्ता, तो आप क्या करते हो, क्योंकि आपने पानी देखा, इफेक्ट देखा, तो आप कॉज का अंदाज़ा लगाते हो। आप क्या अंदाज़ा लगाते हो कि ठीक है, अगर मुझे रास्ते पे पानी दिख रहा है, इसका मतलब पक्का रात में या अर्ली मॉर्निंग में क्या हुई है, पक्का बारिश हुई होगी। कॉज क्या है यहाँ पे, बारिश है, बारिश हुई होगी तभी तो मुझे अभी जो अर्ली मॉर्निंग को क्या दिख रहा है, रास्ता गीला दिख रहा है, ठीक है। ये जो शेषवावत अनुमान है ये ऑपोजिट है किसका, पूर्वावत का। पूर्वावत में हम कहाँ से कहाँ पे जा रहे थे, हम कॉज से इफेक्ट में जा रहे थे, लेकिन शेषवावत में हम क्या कर रहे हैं, इफेक्ट से कॉज की तरफ जा रहे हैं, ठीक है। जब भी मैं ये चीज़ अभी भी फिर से आप लोगों के लिए रिपीट कर रही हूँ, जब भी तो ऑपोजिट चीज़ें होती है ना तो बाय डिफ़ॉल्ट है कन्फ्यूजन क्रिएट होगा ही होगा। तो हमेशा ऐसी चीज़ों में क्या करने का, या तो पूर्वावत याद रख लीजिए मीनिंग में, या तो शेषवावत याद रख लीजिए। एंड पेपर में जो भी पूछेगा, अगर पूर्वावत पूछ लिया आपने वही याद किया था तो आप आंसर लिख लेंगे, अगर शेषवावत पूछ लिया तो पूर्वावत का उल्टा सोच लेना, तो भी आपका आंसर आप अच्छे से कर पाओगे। इसलिए जब भी दो अपोजिट चीज़ें होती है कोई भी एक चीज़ याद रखिए, सो that confusion ना हो। एंड अगेन शेषवावत अनुमान को हम क्या बोलते हैं, अनुमान बाय एलिमिनेशन भी बोलते हैं, यानी आप एलिमिनेशन मेथड को यूज़ करके भी क्या कर सकते हो, किसी चीज़ के कॉज पे आ सकते हो, ठीक है। I hope सबको शेषवावत अनुमान क्या है ये अच्छे से क्लियर है। Coming to last type of anumana on the basis of nature of vyapatti, तीसरा टाइप का अनुमान क्या है, सामान्य दृष्टम अनुमान। अब सामान्य दृष्टम मतलब जनरलाइजेशन। आप कभी भी क्या कर रहे हो, जब भी किसी चीज़ को जनरलाइज कर देते हो तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम सामान्य दृष्टम अनुमान कहते हैं। जैसे कि मैं बोलूँ कि वहाँ पे धुआं है तो धुआं है तो पक्का आग होगी ही होगी, धुआं निकल रहा है मतलब वहाँ पे आग होगी ही होगी। तो ये मैंने क्या कर लिया है, जनरलाइज कर दिया है कि जहाँ जहाँ पे मुझे धुआं दिखेगा वहाँ वहाँ पे आग पक्का लगी हुई ही होगी। तो ये क्या है, जनरलाइजेशन है। जैसे आप मानते हो कि क्लास में सपोज बच्चे जो लास्ट बेंचेस पे बैठते हैं, हम ये हमेशा एज अ टीचर हम सामान्य दृष्टम कर लेते हैं, सामान्य दृष्टम अनुमान लगा लेते हैं कि ठीक है जो लास्ट बेंच पे बच्चे बैठे रहते हैं वो हमेशा मस्तीखोर ही होते हैं, करेक्ट। क्यों? ये हमारी जनरलाइजेशन है। जनरलाइजेशन यानी कोई चीज़ को हमने अज्यूम ही कर लिया कि ठीक है ये चीज़ तो ऐसे ही होती है नॉर्मली भी, तो उसे हम कहते हैं सामान्य दृष्टम अनुमान। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल दिया था कि जहाँ पे आपको धुआं दिखेगा आप वहाँ पे क्या अज्यूम कर लेते हो, आप क्या अनुमान लगा लेते हो कि ठीक है धुआं कब होगा, जब वहाँ पे आग लगी हुई होगी। यहाँ अगर लास्ट बेंच पे बच्चे बैठे हैं तो वो पक्का मस्ती खोर ही होंगे। तो ये क्या है, ये है आपका सामान्य दृष्टम अनुमान। आई होप सबको थर्ड टाइप ऑफ अनुमान भी क्लियर है। सो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.